Let's call it in the crossfire What is up guys, welcome back to the channel India Sonic आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं टाटा हैरियर के कुछ बढ़िया मोडिफिकेशन्स हैरियर स्टॉक फॉर्म में भी बहुत एग्रेसिव और बोल्ड लगती है इस गाड़ी में बिना कुछ मोडिफिकेशन्स के भी अमेजिंग स्ट्रीट प्रेजन्स मिल जाती है परसनली लोक्स के मामले में ये गाड़ी मुझे बेस्ट लगती है अपने सेग्मेंट में किया सेल्टोस और एमजी हेक्टर की फ्रेंट डिजाइन्स भी काफी बढ़िया है पर रियर साइड में वो दोनों ठीक ठाक लगती है यहीं हैरियर आगे से पीछे से और यहां तक की साइड से भी काफी अच्छी लगती है इस कार में अगर टाटा का लोगो हटागर लैंड रोवर का बैच लगाया जाए तो आम लोग इसे लैंड रोवर का नया मॉडल ही समझेंगे पर अगर थोड़े बहुत टेस्टफल और सटल मॉड्स किये जाए तो यह और भी बहतरीन लग सकती है जो कि आज हम इस वीडियो में देखने माले है टाटा खुद हैरियर का डाक एडिशन और कैमो एडिशन भी सेल करता है जो खुद में ही स्टाइलिश लगते हैं पर यहां हम कुछ आफटर मार्केट मॉड्स देखने माले है तो चलिए दोस्तों आप ये मॉडिफिकेशन इंजॉई कीजिए मैं आपको मिलता हूँ अगल एड़े खूपरो कुछ एड़े और कीजिए स्टाइलिश भड़शने माले हुआ है झाल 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 झाल